सर, आज से एक डेढ़ महीना पहले मैंने इसी चैनल यानी bee financer के ऊपर एक video बनाया था, जिसमें मैंने आपको चार कैटेगरी बताई थी कि भाई इस तरह के कैटेगरी के स्कीम में आपको निवेश नहीं करना है। निवेश नहीं करने के कई सारे मैंने आपको रीज़न भी बताया हुआ था, समझ रहे हैं। तो अगर आपने उस video को देखा है तो ठीक है, अगर नहीं देखा है तो कोई दिक्कत नहीं है। bee financer पे सेम वही टॉपिक कवर किया गया है और चार बजे उस पर video आएगी, तो आप उस पर ज़रूर देख लीजिएगा कि किस किस टाइप के वो चार आ, मतलब चार तरीके के फंड्स हैं जहां पर और जिसके स्कीम में आपको निवेश नहीं करना चाहिए। फ़िलहाल आज की इस video में हम बात करने वाले हैं उसी तरह के, मतलब उनमें से जो एक कैटेगरी थी वो क्या था, इंटरनेशनल फंड, कि भाई इंटरनेशनल इक्विटी में निवेश करने वाले जो स्कीम होते हैं वहां पर आपको निवेश नहीं करना चाहिए। मैंने इसको भी कवर किया हुआ था, समझ रहे हैं ना। तो आज हम ऐसे ही चार तीन चार स्कीम के बारे में बात करेंगे जहां पर कुछ के रिटर्न्स बहुत ही कम है, कहीं पर एफडी से भी बुरा रिटर्न्स है और कहीं पर नेगेटिव रिटर्न्स भी देकर रखा हुआ है। और कम सम ड्यूरेशन में नहीं बल्कि एक लॉन्ग ड्यूरेशन की मैं बात कर रहा हूँ, समझ रहे हैं, लंबे समय में इस हिसाब किताब का हाल रहा है। तो वो कौन कौन से फंड है उसके ऊपर डिटेल्स में हम बात करेंगे। और उसके बाद एक बात जो कि बहुत ही ख़ास है वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन मैं ये चाहता हूं कि पहले इन फंड्स की डिटेल्स मैं आपके सामने रख दूं ताकि आपको आगे का जो पूरा मामला है वो समझने में बिल्कुल ही आसानी हो। तो यकीनन video को एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए सर, मैंने एक video में कहा हुआ था कि आपको जो इंटरनेशनल फंड होते हैं, इंटरनेशनल इक्विटी में जो फंड निवेश करते हैं वहाँ आपको नहीं निवेश करना चाहिए। अब देखिए इस तरह के फंड में निवेशक निवेश क्यों करते हैं? उनको लगता है कि भाई चाइना में हमारा निवेश होगा, मतलब हमारा तो पैसे पैसे ही बनेंगे। उनको लगता है ए, मतलब जापान में, उसके बाद जर्मनी में investment होगा, जापान में investment होगा तो वहाँ हो सकता है बहुत ज़्यादा पैसे बनेंगे। इंडिया में तो पैसे ही नहीं बन रहे हैं। उनको लगता है कि भाई और भी किसी बड़े कंट्री में निवेश होगा जिसकी वजह से पैसा बनेगा, लेकिन एक्चुअली में ऐसा होता नहीं है। क्यों नहीं होता है वो भी मैं आपको बताऊँगा। सबसे पहले अगर मैं पहले फंड की बात करूँ जिसमें माइनस में रिटर्न्स दिया है, वो फंड कौन सा है? डीएसपी वर्ल्ड एग्रीकल्चर फंड, समझ रहे हैं, डीएसपी वर्ल्ड एग्रीकल्चर फंड। इस फंड ने पिछले पाँच सालों में 0.35% का नेगेटिव रिटर्न्स दिया है पिछले पाँच सालों में। सोचने वाली बात है, मैं कुछ नहीं बोलूँगा, अभी मैं अगला फंड आपके सामने रखता हूँ। उसके बाद दूसरा फंड आ जाता है एडलवाइसेस म्यूचुअल फंड हाउस की तरफ से, Edelweiss greater China equity offshore fund, समझ रहे। इस फंड ने पिछले पाँच सालों में 3.76% का नेगेटिव रिटर्न्स दिया है, 3.76% का नेगेटिव रिटर्न्स दिया है, सोचिएगा ज़रा। उसके बाद आ जाता है तीसरे नंबर पे आ, क्या कहते हैं कि फ्रैंकलिन की तरफ से Franklin India feeder Templeton European opportunity fund, इस फंड ने पिछले फाइव इयर्स में seven point six seven percent का पॉजिटिव रिटर्न्स दिया है। तो यहाँ पर पॉजिटिव रिटर्न्स रहा है, लेकिन अस्थिर रहिए, अभी बात मैं करने वाला हूँ इसके ऊपर भी, क्योंकि इसको भी छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि पाँच साल में इसने सात पॉइंट सड़सठ परसेंट का रिटर्न्स दिया है, तो कोई सा बहुत ज़्यादा मालामाल नहीं कर दिया अपने Investors को। उसके बाद आता है पीजीएम म्यूचुअल फंड हाउस की तरफ से PGM India emerging markets equity fund. इस फंड ने पिछले पाँच साल में 4.25 परसेंट का रिटर्न्स दिया है। देखिए कौन कौन सा फंड है, किस किस म्यूचुअल फंड हाउस की तरफ से, वो पूरा मैंने आपको डिटेल्स में बता दिया। अब सुनिए जो मेन मुद्दे की बात है कि आपको क्यों नहीं निवेश करना चाहिए, उसके पीछे का रीज़न क्या है, ये भी मैं अभी आपको बताता हूँ। लेकिन उससे पहले एक बात आप सोच कर देखिए, वो सोचना क्या है, यहाँ पर दो फंड, सबसे पहला है डीएसपी का और दूसरा है एडलवाइसेस का। इन दोनों ने पिछले पाँच सालों में नेगेटिव रिटर्न्स दिया है। अब सोच कर देखें, अगर पिछले पाँच सालों के लिए आपने आ, क्या कहते हैं उसको, ये एफडी कर दिया होता तो एफडी में कम से कम आपको इतने रिटर्न्स तो मिल ही जाते जो इन्फ्लेशन को बीट कर सकता था। बात को समझिएगा, इतने रिटर्न्स आपको कम से कम ज़रूर, अरे भाई छः परसेंट का रिटर्न्स ज़रूर मिलता है कि नहीं मिलता एफडी पर आपको? छः परसेंट, साढ़े छः परसेंट का रिटर्न्स आपको एफडी के ऊपर मिल जाता, चार, साढ़े चार परसेंट, पाँच परसेंट तक का रिटर्न्स आपको आरडी के ऊपर मिल जाता। तो सोचिए अगर पिछले पाँच सालों के लिए आपने एफडी कर दिया होता तो वहाँ पर आपको इन्फ्लेशन को कम से कम बीट कर जाता आपका अमाउंट, समझ रहे हैं बात को। लेकिन यहाँ पर आपने जिन लोगों ने भी निवेश किया उनका पैसा कम ही हो गया पिछले पाँच सालों में। अच्छा, एक video मैंने और भी कवर किया हुआ था bee financer के ऊपर, जिसमें मैंने आपको ये बताया हुआ था कि आखिर लमसम करके कब तक आपको छोड़ देना चाहिए या एसआईपी कब तक करते रहना चाहिए कि आपका नुकसान का चांस बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। वहाँ पर रिटर्न्स ही आपके मिलेंगे, रिटर्न्स कम होंगे ये मानता हूँ, लेकिन नेगेटिव रिटर्न्स नहीं जाएंगे। वो मैंने बताया हुआ था पाँच साल का पीरियड, लेकिन यहाँ पर देखिए पाँच साल के पीरियड में नेगेटिव रिटर्न्स मिल रहा है, इसका मतलब ये फंड नहीं है, बहुत ही घटिया किस्म का फंड है, यहाँ पर निवेश आपको करना ही नहीं चाहिए, समझ रहे हैं ना। अगर सी ए जी आर तौर पे अगर जोड़ा जाए और पिछले पाँच सालों में अगर आ, क्या कहते हैं कि आपको ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव परसेंट या फिर minus three point seven six percent का अगर रिटर्न्स आपको देखने को मिलता है तो मुझे लगता है कि बहुत ही ख़राब है। अब देखिए यहाँ पर आपको फॉरेन इक्विटी में, फॉरेन फंड्स में आपको क्यों नहीं निवेश करना चाहिए, उसका रीज़न सुनिए। देखिए बाहर अभी अगर आप चाइना में, मैंने शुरू में कहा ना कि आपको लगेगा मैं चाइना में निवेश कर रहा हूँ बहुत ज़्यादा पैसे बनेगा, लेकिन आप इस बात को समझ नहीं रहे हैं कि भाई चाइना के अंदर चल क्या रहा है, चाइना के अंदर चलने वाला क्या है, चाइना का फ्यूचर क्या है, चाइना की जो सरकारें हैं वो किस चीज़ पर ज़्यादा फोकस करके चल रही है, चाइना के मार्केट किस तरह से काम करते हैं। इस तरह से एक नहीं बहुत सारे सैकड़ों बातें हैं जो आपको जानकारी नहीं होती है, बट आप वहाँ के कंट्रीज़ में निवेश करने वाले फंड में निवेश करते हो, जैसे चाइना में निवेश करने वाले फंड के अंदर आप निवेश करते हैं, यूरोप में के फंड में निवेश करने वाले फंड में आप निवेश करते हैं, मतलब यूरोप की इक्विटी में निवेश करने वाले फंड के अंदर आप निवेश करते हैं, तो इसीलिए मैं कहता हूं कि भाई जो इंटरनेशनल फंड होते हैं ना, वहां पर मतलब इंटरनेशनल इक्विटी में निवेश करने वाले जो फंड होते हैं वहां पर आपको नहीं निवेश करना चाहिए। अगर आपको पता है, जैसे आपको जापान के मार्केट में निवेश करना है या किसी ऐसे इंडिया के अंदर किसी ऐसे फंड के अंदर निवेश करना है जो जापान की इक्विटी में निवेश करता है, अगर जापान के मार्केट के बारे में, जापान की इक्विटी के बारे में, वहाँ के बाज़ार के बारे में अगर आपको नॉलेज है, जानकारी है तो ठीक है, नहीं तो आपको नहीं निवेश करना चाहिए। कुछ देर के लिए अगर हम यूएस की बात करें तो यूएस के मार्केट में निवेश कर सकते हैं, या फिर ये कह लीजिए यूएस की इक्विटी में निवेश कर सकते हैं। रीज़न क्या है सर? रीज़न ये है कि यूएस की मार्केट से जुड़ी हुई है पूरी दुनिया की मार्केट, समझ रहे हैं, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली किसी तरीके से भी यूएस की मार्केट से पूरी दुनिया की मार्केट जुड़ी हुई है और हमारे इंडिया की मार्केट भी जुड़ी हुई है। और दूसरी बात यह है, इंपॉर्टेंट बात, कि यूएस की जो भी न्यूज़ है वो इंडिया के अंदर आती रहती हैं, लेकिन दूसरे कंट्री की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ की न्यूज़ बिल्कुल ही इंडिया के अंदर आती नहीं है, बिल्कुल ही न के बराबर आती है, जो किसी को पता भी चलता है और ज़्यादातर लोगों को पता भी नहीं चल पाता है। इसीलिए तो कुछ देर के लिए अगर आप यूएस की इक्विटी में निवेश करें तो यहाँ पर तो माना जा सकता है कि ठीक है और कहा जा सकता है कि ठीक है, ओके, बट अगर आप यूएस से बाहर की कंट्रीज़ के अंदर निवेश कर रहे हैं तो मुझे तो ये चीज़ें समझ में नहीं आता है। तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि भाई आपको निवेश सोच समझ कर करना चाहिए और कुछ ऐसे ख़ास फंड है जिनके ऊपर आपको पैसे लगाने की ज़रूरत नहीं है। फिनविन फिनेंस के ऊपर चार बजे फिर से video आने वाली है, तो उस video को हो सके अगर टाइम मिले आपको मुनासिब लगे तो ज़रूर देख लीजिएगा। वहाँ पर मैं वो चार पाँच कैटेगरी आपको बताने वाला हूँ जिस तरह के फंड में, जिस कैटेगरी के फंड में आपको निवेश करना ही नहीं चाहिए। तो उम्मीद करता हूं कि ये video आपको इंटरेस्टिंग रही हो आपके लिए, तो एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मैं फिर मिलता हूं किसी नेक्स्ट एंड इंटरेस्टिंग video में, जब तक के लिए all the best, thank you, thank you for watching.